दर्द की ऐसी तस्वीर देंगी कलेज अचीन तड़पते बिलकते लोग चीख पुकार हरो दर्दनाक हादसे की खौफनाक तस्वीरे बहुत सारे ऐसे लोग है जो अपने कड़ीवे जो रिस्तिदार है अपने दोस्त है जो जिनके साथ काम पे निकले थे उनका अभी तक कोई अता पता नहीं मिल रहा है दर्द आसू बेहसाब पेश इंसानियत की मिसाद भायानक हादसा जिसने सुना दहल गया एक बार से कस के धक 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 करने लगा गारी उसका बात पता ही नहीं चलागी कैसे क्या होगा क्या हो गया मालूम नहीं एक्ष्टिन हो गया जब कुद मालूम नहीं क्या हुआ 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 है दर्द की ऐसी दिल जग जोरने वाली तस्वीर जिसे देख कर दर्द भी बेपना दर्द से कराह उठे दो जून की शाम से बाला सोर से ऐसे ऐसे मनजर सामने आ रहे हैं जिने सिर्फ सुनकर ही दिल सहम जाता है क्योंकि इन तस्वीरों को देखने की हर किसी में हिम्मत नहीं है इसके लिए आपको पत्थर दिल होना पड़ेगा एक आम इंसान अपने दिल पर हाथ रखे बिना इस भयाबै तस्वीरों को देखने का होसला नहीं दिखा सकता तस्वीरें रोंटे खड़े कर देने वाली हैं कलेजा चीर देने वाली हैं और हर और रोते बिलकते लोग दर्द, तकलीफ और आस्मों का सेलाब हैं बाला सोर में भीशन ट्रेन हाथ से ने सभी को जगजोर कर रख दिया है हाथ से में कई लोगों ने अपनों को खो दिया हजारों जिंदगी और मौत से जूज रहे हैं रोते बिलकते लोग अपनों की तलाश में जद्दो जहद कर रहे हैं हाथ सा कितना खौफनाग था, मौकी से आई तस्वीरें सब कुछ बया कर रही है रेल की पटरियां उखड गई हैं और तूटी पटरियां ट्रेन को दो फाड करते हुए आर्थ पार हो गई है प्रेन के डिब बे ताश के पत्तों की तरह बिखर गए तो भला इनके भीतर मौजूद लोगों का क्या हश्र हुआ होगा शाम का वक्त था प्रेन में मौजूद लोग इसी अनहोनी से बेखवर थे लेकिन एक जटके में अचानक सब कुछ तहस नहस हो गया और फिर हर और सिर्फ चीख फुकार मच गई कई बोग्यों के परखचे उड़ गए हाथ से के बाद का मंजर खौफनाक था चारो और अफरा तफरी थी हर और चितकार और जान बचाने की गुहार थी हर तरह बिखरा हुआ सामान और लाशों का अमबार था बदहवास इंसान अपनों और चहेतों की तलाश मी था किसी को अपनों के खोने का दुख था तो किसी को ना बचा पाने का गम फ्रेन में सवार हर शक्स ने मौत का सामना किया कोई बेमौत मारा गया तो जो जिन्दा बच गए उन्हें ऐसा जख्म मिला है जो उन्हें जिन्दगी भर सताता रहेगा हादसा इतना भीशन था कि दो ट्रेनों के डिबबे एक दूसरी के ऊपर आड़े टेड़े हो गए हादसे की खबर मिलते ही मौके पर फॉरण तलाशी और एस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट हो गया आर्मी हो एंडियार या फिर एर फोर्स सभी ने मोर्चा समहल लिया अस्थानिय लोग भी इंसानियत का फर्ज निभाने से पीशे नहीं हटे मलबे में जिंदगी तलाशनी की होड बच गई खूबसूरत सफर पर निकले सैकडों लोग मंजिल पर पहुँचने से पहले ही काल के गाल में समा गए कोई अरसे बाद अपनों से मिलने निकला था कोई नौकरी रोजगार के लिए घर से दूर जा रहा था लेकिन मौद के एक जट्टे में सैकरों लोगों की जिंदगी को लील गया हाथसे के बाद ऐसी दरदनाग तस्वीरे जिहें देखकर बे रहम आखों से भी आसू छलक पड़े तस्वीरों में इस परिशान और हताश शक्स को देखिए दुबला पतला चेहरा एक हाथ में छोला और दबडबाई आखे ये वो बदहवास पिता है जिसके जिगर का टुकड़ा उसके बुढ़ाबे का सहरा उसका बेटा हाथसे के बाद से ला पता है दोनों बाप बेटे परिबार पर 15 लाग का कर्श चुकाने के लिए घर से निकले थे लेकिन हाथसे के बाद इनके बेटे का कुछ भी पता नहीं ये पिता लाशों के धेर में अपने बेटे को तराश रहा है 53 साल के रविंद्र अपने बेटे के साथ सुनहरे भविश्य के सपने देखते रेंसे सफर कर रहे थे इसकी दोरान जूरदार आवाज आए और अंधेरा चागिया जब होश सम्हाला तो सब कुछ दवा हो चुका था इस तरह सिर्फ लाशें और बेटे का कुछ भी अता पता नहीं रात भर बदहवास ऐसे ही अपने लाल को खोच दे रहे इसके बार इस स्कूल पहुंचे जहां कई शब रखे थे लाशों के बीश अपने बच्चे को तलाशने की कोशिश की लेकिन बेटे का कोई सुराक नहीं मिला बाला सूर से आई तस्वीरे देख किसी की भी रूह काम जाए बिहार के इन नौजवानों को देखी तीन दोस्त वैंगलोरू से हाबडा जा रहे थे लेकिन प्रेन हाथ से ने इनके एक दोस्त को इन से छीन लिया अब ये दोस्त का शब लेकर बिहार लोट रहे है बंगाल के दक्षिन दिनाशपूर के इस गाउं में मातम पसरा हुआ है परिवार वाले गम जदा है त्योंकि इस परिवार का बेटा भी प्रेन हाथ से का शिकार हो गया मालदा से भी ऐसी ही दर्दनाग तस्वीरे सामने आई यहां के गाउं का एक बेटा भी अब इस दुनिया में नहीं रहा सेक्डों लोगों की तरह वो भी मौत की एक्सप्रेस पर सवार था और उसका भी यह आफिरी सफायत साबित हुआ ब्यार के रक्स्टॉल के इस गाउं में कई घरों के चूले ठंडे पड़े हैं चिकनी गाउं के नौ यूगात मस्दूरी करने के लिए कोरो मंडाल एक्सप्रेस से केरल जा रहे थे तब ही हाथ से में एक की मौत हो गई और दो गंभीर रूप से खायल हो गई फासी के बाद से ही गाउं में शोग का महौल है और परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है देल हाथ से के बाद बालासोर के अस्पताल खायलों से खजा खच भरे पड़े हैं अस्पताल के कमरेख कम पढ़ गए हैं मजबूरन घायलों को अस्पताल की गैलरी में अपनी मरहम पट्टी कराने पर मजबूर होना पड़ा मरीजों से भरे अस्पताल में डॉक्टर्स और हेल्थ वर्कर्स लोगों की जान बचाने में धी जान से जुट गए हैं ताकि बढ़ते मौत के आपड़ों पर काबू पाया जा सके एक और जहां जहां डॉक्टर्स घायलों की एक एक सांस की रक्षा कर रहे थी वहीं हजारों की संख्या में इतने युवा घायलों को खून देने हस्पताल में जमा होगे इसे देखकर लगा कि इनसायत अभी भी जिन्दा है रक्तदान करने के लिए उस्पिटल में लोगों की भारी भी डूमर पड़ी है और इस बात की एक भायलों को खून पहले कौन देगा